श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 4 जुलाई को मासिक शिवरात्रि का बहुत ही विशेष सा दिन है। ये शिवरात्रि विशेष क्यों है पता है? क्योंकि ये सावन से पहले पड़ने वाली शिवरात्रि है और अगर आपकी विशेष इच्छाएं काफ़ी दिनों से अधूरी हैं, वो पूरी नहीं हो पा रही हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है, जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से बताऊंगा। कुछ भी नहीं करना, चावल के 7 दाने लेने हैं। छोटा सा उपाय करके देखिएगा, जो भी आपकी विशेष होंगी, इच्छाएं होंगी, महादेव पूरी जरूर करेंगे, ठीक है ना। चलो समझने की कोशिश करते हैं इस उपाय को। सबसे पहले बता दूं कि हमें सिर्फ चावल ही नहीं लेना, कुछ और चीजों को लेना होगा। पहले समझिएगा, यहां पे आपको चावल के दाने दिख रहे हैं, 7 चावल का दाना लेंगे जो कहीं से खंडित ना हो, टूटा हुआ ना हो, ठीक है ना। चावल के दाने लिए, साथ ही साथ हमें लेना होगा थोड़ा सा काला तिल, एक चुटकी से भी कम, थोड़ा सा सिर्फ आपको काला तिल लेना, ठीक है ना। ले लिया। लेने के बाद में जो सबसे प्रिय चीज है महादेव की वो क्या है? बेलपत्र। तो आपको एक बेलपत्र तो लेना ही लेना है, बेलपत्र भी ले लिया। फिर आपको थोड़ा सा हरा मूंग लेना है, घर में सभी के होगा थोड़ा सा हरा मूंग, बस। इसके अलावा और आपको कुछ भी नहीं लेना। एक सिंपल सा तांबे का लोटा लो, उस तांबे के लोटे में जल भरो। अब जो जो बताऊंगा आपको मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा। इस जल के अंदर सिर्फ और सिर्फ आपको काला तिल डालना है, इसके अलावा आपको इस कलश के अंदर कुछ भी नहीं डालना, ठीक है ना। काला तिल डाल दिया और चावल के दाने को, मूंग के दाने को अपने पास रखेंगे, बेलपत्र को पास में रखेंगे, ठीक है ना। पहुंचना महादेव के शिवलिंग के पास में। जरूरी नहीं है कि यह उपाय आप मंदिर में करो, चाहे तो अपने घर पे कर सकते हैं, कहीं भी करो, सुबह दोपहर शाम रात कभी भी करो, ठीक। समझिएगा। सबसे पहले मैंने आपको क्या दिखाया था, चावल के दाने। तो जो चावल का दाना आपके पास में था उसे आपको समर्पित करना है पहले माता अशोक सुंदरी के स्थान पे, कुछ इस तरीके से जैसे मैं समर्पित कर दिया, ठीक है ना। चावल का दाना आपने समर्पित किया। चावल के दाने को समर्पित करने के बाद में जो आपके पास में बेलपत्र है उस बेलपत्र को महादेव के शिवलिंग के ठीक ऊपर समर्पित करके, और जो मूंग के दाने मैंने आपको दिखाए हैं, अपनी मनोकामना, अपनी विशेष भोले शंकर मां पार्वती का ध्यान करते हुए उस मूंग के दाने को इसी बेलपत्र के ऊपर आपको रख देना, ठीक है ना। रखने के बाद में जो काले तिल वाला जल आपके पास में है उसे जब महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करेंगे तो आप अपनी मनोकामना तो कहोगे ही कहोगे, साथ ही साथ महादेव का एक बहुत ही स्पेशल सा नाम होता है काले तिल के साथ में, और वो नाम है श्रमभेश्वर महादेव के नाम से जल चढ़ाना। कौन से महादेव? श्रमभेश्वर महादेव के नाम से अगर आपने जल चढ़ा दिया, जिस भी कामना से, जिस भी इच्छा के लिए आप इस उपाय को कर रहे हो ना, वो विशेष आपकी पूरी जरूर होंगी, ठीक है ना। सावन से पहले पड़ने वाली ये शिवरात्रि है, तो आप सभी लोगों को उपाय जरूर से जरूर करना होगा, ठीक है ना। समझ में आई बात मेरी? चलो, तो पहले उपाय की तो हमने बात कर ली है, आगे बढ़ते हैं बस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। और ये जो दूसरा उपाय है, आपके पास में दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन तो आपके पास में है कि अगर आपको धतूरा मिल जाता है तब तो उपाय धतूरे से करोगे, और धतूरा नहीं मिलता है तब आप इस उपाय को चावल के दाने से भी कर सकते हैं। इस उपाय को बताने का पर्पज मेरा यह है, काफी लोग मुझे मैसेज करते हैं, भैया हम लोग बहुत बड़े शहर में रहते हैं, हमें धतूरा नहीं मिलता, हम क्या करें? तो आप उसकी जगह पे चावल का दाना ले सकते हो। पहले समझिएगा इस उपाय के बेनिफिट क्या है। आपके घर का कोई भी ऐसा सदस्य है, चाहे कोई भी हो, जिसको बीमारी घेरी हुई है और बीमारी उसका पीछा नहीं छोड़ रही है, इस उपाय को करिएगा, ठीक है ना। पहले समझने की कोशिश करते हैं, ये वही उपाय है जो पूज्य गुरुजी ने सात धतूरे वाला बताया था, बट अगर आपको धतूरा नहीं मिलता तो धतूरे के जगह पे आप सात चावल का दाना ले लेना, ठीक। इसके अलावा आपको कुछ भी लेने की जरूरत नहीं है। अब देखो, आपको पता है महादेव के शिवलिंग के ऊपर उनका पूरा परिवार विराजमान है महादेव का, पता है आप सबको। तो आपको क्या करना है, जो आपके पास में सात धतूरा या सात चावल के दाने हैं उन्हें समर्पित करना। जो पहला चावल का दाना होगा उस पहले चावल के दाने में हल्का सा आपको लाल चंदन लगा करके पहले उस चावल के दाने को महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना, पहला हो गया। बाकी के जो छह चावल के दाने हैं उसमें आपको कुछ नहीं लगाना, सादा धतूरा, आ, सादा चावल के दाने या धतूरे आपको समर्पित कर रहे हैं कहां पे, भगवान गणेश के स्थान पे दूसरा चावल, तीसरा चावल भगवान कार्तिक के स्थान पे, तीन हो गए। चौथा चावल का दाना माता अशोक सुंदरी के स्थान पे, चार हुए। जो पांचवा होगा वो आपको समर्पित करना है माता के हस्तकमल पे, पांच हो गए। और जो छठवां वाला है उस छठवें वाले को चाहे तो महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना, या फिर नंदी बाबा अगर बैठे हुए हैं महादेव के पास में तो उनके ऊपर छठवां चावल का दाना या छठवां धतूरा समर्पित करना, ठीक है ना। छह हो गए। बाकी जो सातवां धतूरा होगा या सातवां चावल का दाना होगा, जिस जगह से जल नीचे गिरने ही वाला होता है, बिल्कुल इसी एंड पॉइंट पे जो व्यक्ति आपके घर में बीमार पड़ा है, परेशान है, उस व्यक्ति का नाम और गोत्र बोल के इसी एंड पॉइंट पे सातवां धतूरा या फिर सातवां चावल का दाना समर्पित करेंगे, ठीक है ना। जब आपकी पूरी पूजन खत्म हो जाए, चढ़ा चुके हैं, इन सात की सात धतूरे को या फिर इन सात के सात चावल के दाने को उठा लेना। जो भी व्यक्ति आपके घर में बरसों से बीमार पड़ा है, उसकी बीमारी ठीक नहीं हो पा रही है, आप बहुत ज्यादा परेशान हो, तो आपको लेके जाना है उस धतूरे को या फिर उन चावल के दाने को जो व्यक्ति बीमार है उसके हाथों से स्पर्श करा के और बेल पेड़ के नीचे अवधूतेश्वर महादेव के नाम से पटक देना। ऐसे प्रेम से रखना नहीं है, उसको वहां पे पटक करके और फिर आप अपने घर की तरफ चले जाना। यकीन मानिए मासिक शिवरात्रि का बहुत ही फेमस, बहुत ही स्पेशल सा ये उपाय है, आप सभी को करना है, किसी भी व्यक्ति को इस उपाय को भूलना नहीं होगा, ठीक है ना, करिएगा जरूर। तो यहां पे हम लोगों ने दो उपाय की बात कर ली है। तीसरे उपाय की बात करते हैं जो कि ये भी आपको मासिक शिवरात्रि के अवसर पे ही करना है, लेकिन क्या इसके फायदे हैं और हमें कैसे करना है वो मैं आपको तब बताऊंगा जब आप सभी लोग करेंगे वीडियो को लाइक, और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज पहली बार सुन रहे हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है ना। चलो समझने की कोशिश करते हैं।
देखो यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, चावल की सॉरी <laughs> यहाँ पे आपको सादी कटोरी दिख रही होगी, ठीक है। आपके घर में भी कटोरी होगी। पहले बात करते हैं इस उपाय के बेनिफिट क्या है। अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ होती हैं, हर छोटी बात को लेके आपस में लोग लड़ते भिड़ते रहते हैं, तो आप इस उपाय को करिएगा। एक छोटी सी कटोरी लेना स्टील की, सभी घर में होगा। इसमें आपको डालना है कच्चा दूध, ठीक है ना। कटोरी में क्या डालोगे, कच्चा दूध डालेंगे। दूध डालने के बाद में एक बहुत ही प्यारी सी चीज लेनी है और वो है एक बेलपत्र, है ना। समझिएगा मेरी बात को। इस बेलपत्र को जो दूध आपने लिया है कच्चा, उस दूध के अंदर बेलपत्र को डाल देना, है ना। कटोरी ही लेना, कुछ और मत लेना। कटोरी के अंदर क्या करोगे, बेलपत्र को डाल देना दूध वाले। फिर आप इस कटोरी को उठाना, उठाने के बाद में आपके घर में जितने भी कमरे हों, रूम्स हों, जितने भी कमरे हों, उन सभी कमरों में लेकर के उस कटोरी को घूम लेना, है ना। घूमने के बाद में आपको क्या करना है, लेके जाना महादेव के शिवलिंग के पास में। इस उपाय का एक टाइम है और वो टाइम है 12 बजे, चाहे दोपहर के 12 बजे या रात में 12 बजे, आप अपने घर के शिवलिंग के पास में या फिर मंदिर में जाकर के उपाय कर सकते हैं। फेस रखिएगा उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। जो बेलपत्र आपके दूध में वहां पे पड़ी है कटोरी में, उस दूध में से बेलपत्र को निकालना, बेलपत्र को उल्टे हाथ में पकड़ेंगे, यानी कि बाएं हाथ में पकड़ेंगे, और दाहिने हाथ से उसी बेलपत्र के ऊपर आपको दूध गिराना है, जिससे दूध शिवलिंग पे डायरेक्ट ना गिर के बेलपत्र से होता हुआ महादेव के शिवलिंग के ऊपर गिरे। फिर से बोल रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। जो बेलपत्र आपकी कटोरी में है उस बेलपत्र को अपने हाथों से निकाल लेना, उंगलियों से। निकालने के बाद में उसे अपने लेफ्ट हैंड बाएं हाथ में पकड़ेंगे, उल्टे हाथ में, और जो दूध होगा उसे डायरेक्ट महादेव के शिवलिंग के ऊपर नहीं गिराएंगे, बल्कि बेलपत्र के ऊपर दूध को गिराएंगे, जिससे दूध बेलपत्र से होता हुआ महादेव के शिवलिंग के ऊपर गिरेगा। और जब दूध पूरा समर्पित कर लो, फिर आप उस एक बेलपत्र को माता अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित करना, हाथ जोड़ के विनती करना, प्रार्थना करना, हमारे घर में लड़ाइयां होती हैं, क्लेश होता है, हे शिव शंभू, हे भोलेनाथ, हे मां पार्वती, आप हमारे घर से इन सभी समस्याओं को दूर करें। अपने अकॉर्डिंग प्रार्थना कर लेना, फिर आप अपने घर के अंदर जा सकते हैं। इस उपाय को जो भी व्यक्ति मासिक शिवरात्रि के अवसर पर कर लेता है, उनके घर में कभी लड़ाई झगड़े नहीं होते, कभी क्लेश नहीं होता, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोगों ने तीन उपाय की बात की है। आखिरी उपाय की बात करते हैं। जब भी मासिक शिवरात्रि का प्यारा सा पर्व आता है, ये उपाय मैं आपको याद जरूर दिलाता हूं। ये उपाय स्पेशली होता है इच्छा को पूरी करने के लिए, जिसमें मंत्र हम सभी लोगों को उल्टा बोलना चाहिए, ठीक है ना। चलो समझते हैं। यहां पे आप सबको केसर दिख रहा है। किसी भी पूजा पाठ के स्टोर पे जाओगे, 5-10 रुपए में पूजा पाठ में इस्तेमाल करने वाला केसर मिल जाएगा, ठीक है ना। ओरिजिनल की तलाश करोगे तो 1600 रुपए किलो मिल रहा है, ठीक है ना। तो ओरिजिनल नहीं लेना, बाकी आप चले जाना किसी पूजा पाठ के स्टोर पे केसर लेना।
इस केसर को क्या करेंगे, दो चावल का दाना लेंगे, साथ में एक कटोरी आपको लेना होगा, थोड़ी छोटी सी। उस कटोरी के अंदर आपको क्या करना, कटोरी ले लो या छोटा सा कोई दीपक ले लो, उसके अंदर थोड़ा सा पानी डालना और पानी के अंदर थोड़ा सा केसर डाल के उंगलियों से मिक्स करना। जब उंगलियों से मिलाओगे तो केसर का कलर कैसा होगा, हल्का सा मरून कलर में होगा, और उसी के अंदर दो चावल के दानों को डाल देना है ना। फिर इस दीपक को या इस कटोरी को लेके अपने ही घर के महादेव के शिवलिंग के पास में तांबे के लोटे में जल भर के पहुंचेंगे। अब यहीं पे मेरी बात सुनिएगा, एक बात आपको बताना चाहता हूं, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। जैसे हम लोग कोई मंत्र बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ओम नमः शिवाय। कल मैंने एक वीडियो डाली थी प्रेमानंद महाराज की, जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर आप ओम नमः शिवाय मंत्र बिना गुरु दक्षिणा के या फिर गुरु मंत्र के आप अगर बोलते हैं तो इससे आपको दोष लगता है या फिर निगेटिव एनर्जी आपके घर में पुष्ट होती है, जो कि मैं मानता हूं चीजें गलत होती हैं, ऐसा नहीं बोलना चाहिए। तो चलो हम लोग इस उपाय को समझते हैं। आपको क्या करना है, उसी केसर वाले चावल को पूरा केसर के साथ महादेव के शिवलिंग के ऊपर अपनी मनोकामना कहते हुए इसी मंत्र को उल्टा बोलना है। क्या बोलेंगे, शिवाय नमः ओम। फिर से बोल रहा हूं, शिवाय नमः ओम। इस मंत्र का स्मरण करते हुए केसर वाले चावल के दाने को समर्पित करना और फिर एक लोटा जल चढ़ा देना। जो आपकी विशेष होंगी, कामना होंगी, बरसों से अधूरी चल रही हैं, वो विशेष आपकी पूरी जरूर हो जाएंगी। तो मैंने कोशिश की आप सभी को मासिक शिवरात्रि के इस प्यारे से अवसर पे आपको बहुत ही अच्छे से समझाया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करिएगा। कुछ पूछना है तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, नीचे कॉमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा आप सबको रिप्लाई करने की। बाकी मेरे जितने भी भाई बहन आवाज मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। श्री शिवाय नमस्ते।